मंडला जिले के ग्राम खुक्सर में दिखी मुकद्दम की दबंगई। मुकद्दम के आदेश पर चरवाई गई खड़ी फसल। जिला मुख्यालय से लगभग 20 किलोमीटर की दूरी पर ग्राम खुक्सर में कुछ लोगों के द्वारा लगभग 10 एकड़ शासकीय भूमि पर अवैध कब्जा कर फसल बोई गई थी, जिसका मामला तहसील न्यायालय में लंबित किया, परंतु ग्राम मुकद्दम के द्वारा नियम कानून के विरुद्ध जाकर ग्राम के लोगों की पंचायत बुलाकर एक तरफा निर्णय लेते हुए खड़ी लहलहाती फसल को मवेशियों से चराने का फरमान जारी कर दिया, जबकि कब्जाधारियों का कहना था कि मामला न्यायालय में लंबित है, आदेश आते तक किसी तरह का हस्तक्षेप न करें, लेकिन मुकद्दम ने एक न सुनी और देखते ही देखते पूरी फसल को मवेशियों से चरवा दिया। विवादित भूमि में राहर, मटर और गेहूं की फसल लगी हुई थी। लगभग चार से पांच लाख रुपए का नुकसान होना बताया जा रहा। फिलहाल कब्जाधारियों द्वारा मामले की शिकायत कोतवाली थाने में की गई है।
पहले अपना नाम बताएँ।
कमल सिंह पार्टी
आप खुक्सर ग्राम के मुकद्दम हैं।
जी
खुक्सर ग्राम में कल किसी प्रकार की कोई पंचायत हुई क्या, बैठक वगैरह?
बैठक हुआ है।
तो बैठक में जो जो शासकीय भूमि में लोगों ने जो बोया है, दो चार लोगों ने, जैसे बसंत है और सेवक राम है, तो इनकी भूमि में जो फसल लगी है उसको चराने का निर्णय लिया गया आप लोगों के द्वारा?
हाँ हाँ। नहीं चराने का निर्णय हुआ था इन मीटिंग में परंतु मीटिंग लगी थी हमारे ग्राम के जो एक साल भर में हरौता लेते हैं हर जोतने का।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो हरौता लिए हर फंदवाए उसके होम धूप करे अपने पूजा करे और पूजा करने के बाद में उसको फिर ख़त्म कर दिए। इसके बाद में गाँव भर के लोग बैठे थे।
वो वो तो खैर ठीक है कि आप गाँव भर के लोग बैठे, क्या आपका ये निर्णय जायज़ है कि किसी की लगी फसल भले वो शासकीय भूमि में बोई गई है, जबकि उनका जो है मामला न्यायालय में अभी चल रहा है। आप लोगों के द्वारा पूर्व में शिकायत की गई थी तहसील न्यायालय में, उसका मामला न्यायालय में चल रहा है। न्यायालय में मामला चलने के दौरान आप लोगों के द्वारा ये जो निर्णय लिया गया कि फसल चरा ली जाए, कि वहाँ जो लोग फसल चरा रहे हैं अभी भी हम वहाँ गए थे, उनका कहना यह है कि हमारे गाँव के मुकद्दम ने, हमारे ग्राम की पंचायत के सियानों ने ऐसा हमें आदेश दिया कि आप लोग उनकी फसल चरा लो, क्या ये सही है?
सही बात है भाई पूरे आदमी कहने लगे आप।
चलिए ठीक। अच्छा, जैसे उस उस ज़मीन के अलावा उस ज़मीन के अलावा भी आपके ग्राम में दूसरे लोगों ने जो है फसल बोई है, जैसे तालाब में शासकीय जो तालाब खोदा गया है, उसकी फसल आप लोगों के द्वारा क्यों नहीं चराई गई?
अच्छा पहले जो उसको बुलाया है यहाँ बुलाए हैं। हाँ।
ऐसा भेदभावपूर्ण निर्णय आप लोगों के द्वारा क्यों लिया जाता?
नहीं वहाँ भी चराया गया है।
वहाँ पे नहीं चराई गई, हम वहाँ पे भी गए थे और यहाँ पे भी गए थे, दोनों जगह गए।
कल पूछ रहा था तालाब में भी चराए हैं।
नहीं नहीं, तालाब में नहीं चराई गई।
परंतु इस सुनो तो वहाँ कुछ रह गए हैं चराने को इसलिए रह गया है कि वहाँ है अलसी।
अच्छा अच्छा। अच्छा।
अलसी को अगर मवेशी को चलाते हैं तो अलसी खाने से मवेशी मर जाता है।
चलिए, धन्यवाद।
मेरा नाम बसंत लाल धुर्वे है।
आपके खेत में जो खड़ी फसल चराई जा रही है जी किन के आदेश से चराई जा रही है और किन लोगों के द्वारा चराई जा रही है?
जी। गाँव के गाँव के जो मुकदम हैं उसके द्वारा निर्णय लिया गया और यही लोगों के दो चार दबंग लोग पहुँचा के और वो चरा रहे हैं वहाँ पे।
हम्म। आप लोगों के द्वारा इन्हें रोका नहीं गया कि फसल भाई हमारी आने वाली
रोकने के लिए हम गए तो वो मारने पीटने के लिए उतारू हैं।
मतलब
इसलिए हम इसलिए हम पुलिस को सौ नंबर किए, बाकी वो अभी तक न आई नहीं।
आई नहीं है, थोड़ी देर में सौ नंबर आ जाएगी, है ना?
जी जी
तो आप लोगों के द्वारा कानूनी कार्रवाई की जा रही है।
जी
अब देखना ये है कि पुलिस इसमें क्या कार्रवाई करती है।
जी जी।
आप लोगों के कितने लोगों की फसल चराई गई है लगभग?
ऐसे सात आठ लोग हैं हम जिनकी फ़सल जो चराई गई है यहाँ पे।
हम्म हम्म। जी निर्णय आपकी ग्राम की पंचायत और मुकद्दम के द्वारा लिया गया है।
जी।
चलिए धन्यवाद।
KhabarBharatvarsh के लिए मंडला से भुवनेश्वर केवट की रिपोर्ट।
अपने शहर, अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें क्योंकि खबर हमारी, फैसला जनतंत्र का।